भगवान शिव को जंगल में पाए जाने वाले जहरीले से जहरीले फल और फूल समर्पित किए जाते हैं, जिसमें मदार, धतूरा, भांग जैसी चीजें शामिल हैं। मगर एक फूल ऐसा भी है जो हूबहू शिवलिंग पर फन फैलाए बैठे नागदेव की तरह दिखाई देता है। बावजूद इसके कोई भी इस सुंदर से दिखने वाले फूल को शिवलिंग पर समर्पित नहीं करता है। क्या है इसके पीछे की खास वजह, आइए जानते हैं। आपने अगर कोई पुराने शिव मंदिर देखे होंगे तो वहां पर कहीं न कहीं नागलिंग का पेड़ जरूर देखा होगा। इस पेड़ में लगने वाले फूलों की खासियत ये होती है कि ये बिल्कुल शिवलिंग पर फन फैलाए हुए सांप की तरह दिखाई देते हैं। दिखने में बेहद खूबसूरत ये फूल देखकर आप जरूर आकर्षित हो जाएंगे क्योंकि इसमें सुंदर रंग भरे होते हैं। इस फूल को अंग्रेजी में कैनन बॉल ट्री कहा जाता है और इसका वैज्ञानिक नाम कॉरोपीटा गियानेंसिस है। इनके फल कैनन बॉल की तरह होते हैं और इन्हें इंसान तो नहीं लेकिन चमगादड़ काफी पसंद करते हैं। ये पेड़ जरूर महादेव से जुड़ा है, लेकिन इसकी उत्पत्ति दक्षिण अमेरिका में हुई थी। इस पेड़ की ऊंचाई करीब तीन मीटर होती है और इसकी पत्तियां गुच्छों में होती हैं। इसके फूल गुच्छों में खिलते हैं और जब तक कुंड फूलों से ढक न जाए तब तक फूल लगते रहते हैं। दिलचस्प बात यह है कि एक पेड़ में एक हजार से ज्यादा फूल एक ही दिन में खिल सकते हैं, जिनका रंग गुलाबी, बैंगनी, सफेद और पीला होता है। हालांकि इन फूलों में पराग कम होता है, लेकिन कीट पतंगे इस पर आकर बैठते जरूर हैं। इस पेड़ की खासियत ये भी है कि इसकी सारी पत्तियां गिर जाती है और फिर सात दिन के अंदर पूरी तरह से आ जाती हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इस फूल की इतनी खासियत है तो फिर भी ये आखिर शंकर जी की तरह होने पर भी उनके मंदिर में क्यों नहीं ले जाया जाता। दरअसल इस फूल का दुर्गुण ये है कि इसमें से खुशबू नहीं, तेज बदबू आती है। रात भर ये बदबू तेज होती है और सुबह भी उठने लगती है। यही वजह है कि इसे तोड़ना या इस्तेमाल में लेना कोई पसंद नहीं करता और ऐसा भी नहीं है कि इस फूल का कोई उपयोग नहीं है। इसमें औषधीय गुण होते हैं। इस पेड़ के अर्क का उपयोग हाई ब्लड प्रेशर, दर्द और सूजन के इलाज में होता है। ये सर्दी और पेट दर्द को भी ठीक कर सकता है और घावों को भरने में भी इसका इस्तेमाल होता है।
इसके फल इतने भारी भरकम होते हैं कि इन्हें सड़क के किनारे नहीं लगाया जाता ताकि किसी को चोट न लग जाए। इसके फलों के गिरने से तेज आवाज और गंध भी उठती है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।